बिस्मिल्ला रुख्मान रुराखीम असलाम लीकुम फ्रेंड्स कैसे हैं आप सब उमेद करते हूं फैरो आफियत के साथ होंगे आज मैं लेके आई हूं आपके लिए डोनेट भनाने की बहुत ही आसान रेसिपी जिसके लिए हमने सबसे पहले एक बाउल ले लिए हैं उसके अंदर हमने एक कप दूद्ध आड़ किया है वन हाफ कप हम शुगर आड़ करेंगे और वन टीस्पूं हमने वनीला एसेंस आड़ किया है और एक अदर अंदा आड़ करेंगे सारी चीज़े आड़ करके इसको अची तरह से मिक्स कर लेंगे जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं आपने इसको तब तक के लिए मिक्स करना है जब तक के चीनी हल ना हो जाए अब हम एक बाउल लेंगे 1 टेबल स्पोन हमने शुगर आड़ की है 1 टी स्पोन हम येस्ट आड़ करेंगे 3 कप भर के हम मैदा आड़ करेंगे अगर आप मेरे चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें बेल आइकन के नोटिफिकेशन को आउन कर दें ताक के मेरी आने वाली हर वीडियो आपको मिल सके वन हाफ टेबल स्पून शूगर आड़ करेंगे और त्मा मिक्सचर को मिक्स कर लेंगे अच्छी तरह से अब हम इसके अंदर अंडे का मिक्सचर आड़ करेंगे ग्राजोली आड़ करेंगे और हम इसकी डो बना लेंगे अच्छी तरह से हमने इसको mix करके हमने इसकी dough बना लेनी है 10 मिनिट के लिए आटे को अच्छी तरह से गूनना है ताके वो soft हो जाए बॉल को अच्छी तरह से oiling कर लेना है brush की help से यह recipe आपने end तक देखनी है आपको जरूर पसंद आएगी बहुत ही अच्छे मज़े के और fluffy doughnuts बन के तियार होते हैं यह doughnuts सबसे best बन के तियार होंगे आप यह खाके और दूसरे doughnuts को भूल जाएंगे dough को भी अच्छी तरह से oiling कर लेंगे अब हम dough को cover करके 35 to 45 minute के लिए रख देंगे dough rise हो चुकी है and then हम इसको अगें गून लेंगे अच्छी तरह से stress करेंगे जिस साथ से आप वीडियो में देख रहे हैं हमने dough को इसी तरह से stress करके गून लेना है अब हम इसको अच्छी तरह से बेल लेंगे आपने इसके thickness half inch के करीब रखनी है अब हमने इसको अच्छी तरह से बेल लिया है मैं यहाँ पे चैमा की help लेके इसकी cutting करें हूँ आप doughnut cutter भी यूज कर सकते हैं या कोई भी गोल चीज इस्तमाल कर सकते हैं इसकी cutting के लिए doughnuts की cutting के लिए आप जिस भी चीज का इस्तमाल करें हैं उसकी edges sharp होनी चाहिए आपके लिए से cut करना easy रहेगा doughnut के holes बनाने के लिए मैं nozles का इस्तमाल करें हूँ इस तरीके से हम doughnuts की अच्छी shape बना लेंगे बाकी की dough को फिर से अगठा करके हम फिर से बेल के और doughnuts बना लेंगे doughnuts को फिर से rise होने के लिए 20 मिनट के लिए छोड़ देंगे हमने doughnuts को फ्राइ करने के लिए पहले से ही oil गरम करके रख दिया था medium flame होना चाहिए जादा flame high होगा तो doughnuts अंदर से cook नहीं होंगे आपने doughnuts साइट से doughnuts को अच्छी तरह से cook कर लेना है color dark होने पे आपने flame low कर लेना है doughnuts साइट से doughnuts cook करेंगे doughnuts फ्राइ करने के लिए आप कोई भी flavorless oil यूज़ कर सकते हैं doughnuts को आपने 50 seconds के लिए दोनों साइट से फ्राउन कर लेना है अच्छी तरह से फ्राइ कर लेना है ताकि अंदर तक doughnuts को खो जाए अगर आप और बनाना चाहते हैं तो आपने same procedure again करना है doughnuts ready हो चुके हैं हमने यहाँ पर doughnuts पर homemade chocolate लगाई है आप भी अगर homemade chocolate यूज़ करना चाहते हैं तो उसकी recipe मेरे चैनल पर मुझूद है उसका link में description में add कर दूंगी अगर आपको वीडियो पसंद आया तो like, share and comment करें अगर आप मेरे चैनल पर नहीं है तो चैनल को subscribe करके bell icon के notification को on कर दें ताकि मेरी आने वाली हर वीडियो आपको मिल सके आपसे मिलते हैं एक नई वीडियो में तब तक के लिए अलाहाफिज, कोक्यमी और एत्यमी थैंक यू फो वाचेंग